एज जो एक है औरे समीर भाई आज कल मिलने रहें क्या वात है अरे यार बाई दोस्ते तोड़ी सी दिखकत आ गई है चलो इन लापी बताते हैं किया हो गया हो गया फो कि यार दोस्त चलो कि अब हो है speak है क्या मतलब हम जब आपके मिलने आते हैं तो गाओ के कुछ लड़के हैं और देख के जलते हैं और कहते हैं कि धरम अलग है तो मज्जा उनसे महीं है अच्छा यार जमाना कहां से कहां चला गया तहीं सबकी सोच वही कि वही पहले जैसे मतलब कि हिंदु मुसलिम इसका क्या फर्क है सबका खून तो एक ही है ना बता नहीं करते हैं यार अब्बु जान भी कहते हैं मत जाकर उनसे अच्छा आप स्वाज में नहीं आ रहा है जाकर उनकर रहे हैं अब्बु क्या करनो ठालों हाँ बात कर लो आए हालो हाँ पुजान हाँ बाजार में आया हूं कुछ काम था केक आ रहा हूं हाँ समीर अब बुजान क्या कह रहे थे ओ बुला रहे हैं घर से लग रहा है पि जान कहें हो भी तुमसे मिलने आया हूं चलो चाह ठीक तब फिर बाद में मिलेंगे ठीक चलो बाज जान मैंने समीर को जो चाहा हूं कहां इसी को मैं खोज रहा हूं चलो दिखाए आज उसको पताता हूं कि में तो अपनी आज़त नहीं चोड़ेखा तुम हींदू से मिलने गया था ना नए बजारगा था रहा है वहाँ पर हिंदे समिल्ला था रहा है चला तुझे सालो था रहा है अदे यार क्या करो मेरे को भी अच्छा नहीं लग रहा है चलो टीक दिया रहा हूं ठीक रखिम्हा था रहा है तो इस जब आपसे मिलकर जा रहा था तो मेरा भाई रास्ते में मिला और उसके बाहर हूं अमीर को हाँ गया था बजार गया था अपनी आदर नहीं चोड़ेंगा तुम हिंदू से मिल्ले गया था ना रहीं बजार था ना था रहा हूं बाई साब आप इसे मार क्यों रहे हैं? इसलिए मैं मेरे अब्बु जान करीबन एक दो महिने से तुमारे साथ घूमने के लिए माना कर रहे हैं कि तुमारा धर्म अलग है तुमसे दोस्ती नहीं करनी है यह मान नहीं रहा है है भाई साब आप हमेशा धर्म की बात करते हैं लेकिन अगर आपका हाथ अभी काड़ दिया जाए और हमारा हात काड़ गेशाए दोनों का खोन से महां होगा तो आप हमेशा जारे धर्म पर क्यों जाते हैं तो हंदू-मुसल्म में क्यों बटवार बार-बार करते हैं आप लोगों के चलते ही हमारे समाज में अंद विश्वास फैला होगा है। आप लोग ऐसी सोच को कम किजिए और अच्छे विचार से पॉजिटिग थौट से आप लोग रहें। जबाइ सब बोल रहे हैं। अरे भाई, मैं अंद विश्वास ने पला थायार, अधर में के लिए। ठीक भाई, हम सब मिल कर रहे हैं।